नमस्कार दोस्तों, आज है 16 दिसंबर यानी कि विजय दिवस। आइए इस वीडियो के माध्यम से जानने की कोशिश करते हैं कि क्या हुआ था 16 दिसंबर को कि हम लोग इसी दिन में विजय दिवस को मनाते हैं एंड क्यों हम लोग सभी को आज के दिन पे गर्व करना चाहिए। गाइस, आज़ादी के बाद आपको पता होगा जब हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था तो पाकिस्तान दो खंडों में बटा था, एक था ईस्ट पाकिस्तान, एक, एक था दूसरा था वेस्ट पाकिस्तान। और कहीं ना कहीं वेस्ट पाकिस्तान वालियों का डोमिनेशन हमेशा ईस्ट पाकिस्तान वालों पे रहता था। तो इस डोमिनेशन को मतलब एक तरीके से काउंटर करने के लिए बहुत सारी रेवोल्यूशंस, बहुत सारी कोशिशें की गई, बट 1971 में इसका सबसे बड़ा हाइप देखने को मिला। इसके सबसे बड़ा एक जो जंग छेड़ता है इंडो पाकिस्तान वार ऑफ 1971 भी देखने को मिलता है। हुआ ये था कि क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान वाले इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थे तो भारत ने भी निर्णय लिया कि हम लोग उनको सहायता दिलाएंगे आज़ादी दिलाने में, एंड कहीं ना कहीं जाके उसी से एक नया देश गठन होता है जिसका नाम है आज बांग्लादेश। गाइस, इस वार में हमारे बहुत सारे दिग्गज लीडर्स ने, आर्म्ड फोर्सेस के मेंबर्स ने पार्टिसिपेट किया। आज इस वीडियो के माध्यम से हम उन सारे लीडर्स को, उन सारे फ्रीडम फाइटर्स को चलिए थोड़ा सा याद कर लेते हैं एंड उनके बारे में थोड़ा कुछ जानने की कोशिश करते हैं। आ, ये था मौका उस समय का, आप लोग देख ही सकते हो कहीं ना कहीं एक बहुत ही जंग छेड़ा हुआ मौका था। And some of our very charismatic leader, आपने फील्ड मार्शल sam manekshaw का नाम सुना होगा, उस समय के आ, भारतीय आर्मी के वो चीफ भी रह चुके हैं एंड उनका कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एक रोल था। टोटल चार param bir chakra भी इसमें बेसिकली डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, अवार्ड किया गया था भारत सरकार द्वारा। आइए किन किन को मिला था param bir chakra और क्या क्या हुआ था जानने की कोशिश करते हैं। आ, कुछ इस तरीके से आप लोग देख सकते हो some of the most prominent members, flying officer Nirmaljeet Singh Sekhon, army chief Sam Manekshaw, ठीक है, फिर ये major Ian Cardozo, major Kuldip Singh Chandpuri and raw के जो चीफ थे उस समय रामेश्वर नाथ काओ, ठीक है। तो इन सभी का बहुत बड़ा एक नियम था, एक, एक बेसिकली रोल था उस बार में। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो sam manekshaw जी कह रहे, gentleman I have arrived and there will be no withdrawal without written orders and these orders shall never be, ठीक है, क्योंकि आपको पता था कि बांग्लादेश को एक रिटन एक्सेशन चाहिए होगा तभी जाके वो गठन हो सकती है एक आज़ाद देश में। Guys, field marshal Sam Manekshaw का बहुत सीधा मतलब इसमें रोल था। अगर आपसे पूछा जाए कि क्या रोल था तो उस समय के प्रधानमंत्री जो हुआ है इंदिरा गांधी जी उस समय के प्रधानमंत्री थे एंड आर्मी चीफ से पूछे कि क्या हम लोग पाकिस्तान के खिलाफ एक जंग छेड़ने की नौबत पे अगर आ जाते हैं तो क्या हम रेडी है, are we ready to scale a full fledged war. ठीक है, sam manekshaw जी का बहुत सीधा मतलब एक तरीके का उत्तर था कि बोला गया कि हाँ, अगर आप मेरे को फुल ऑटोनॉमी दोगे तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि इस वार में हम ही जीतेंगे और हम ही जीतेंगे। ठीक है, तो इसमें बोला गया कि फिर मैडम ने उनको ऑटोनॉमी दिया कहीं ना कहीं एंड वो जाके, ठीक है, चार रणनीतियों के वजह से द फोर फोल्ड स्ट्रैटेजी जो कहते हैं हम लोग, sam manekshaw जी को जो फील्ड मार्शल का त्याग भी मिलता है कहीं ना कहीं बाद में जाके, एक बड़ा मतलब रोल 1971 की उनकी जो टैक्टिक्स थी, चलिए देखते हैं क्या टैक्टिक बनाया उन्होंने। उन्होंने बनाया कि चार ग्रुप्स में उन्होंने अपनी आर्मी को बांट दिया। ठीक है, two corps commanded by lieutenant general Tapeshwar Narayan Raina, ठीक है, four corps commanded by lieutenant general Sagat Singh. ठीक है, तो इस तरीके से क्या किया इन्होंने, ये जो पहला कॉप था इन्होंने करा कि they they should enter from west. ठीक है, दूसरा जो था वो ईस्ट से, ठीक है, एंटर करेंगे। तीसरा जो था, ठीक है, बाय लेफ्टिनेंट जनरल मोहन थपन, वो करेगा नॉर्थ से। एंड जो लास्ट कॉप था, ठीक है, जो कि बेसिकली आपकी एंटर करेगा, सपोर्ट कॉप करेगा नॉर्थ ईस्ट। सो एक पूरे की पूरी रीजन को बेसिकली, ठीक है, ईस्ट से, वेस्ट से, नॉर्थ से एंड नॉर्थ ईस्ट से, हर जगह से, ठीक है, हर जगह से उन्होंने कहीं ना कहीं कब्जा करने की जो है एक रणनीति बनाई एंड जाके देखने को मिला कि यही रणनीति रंग लाती है बाद में। आ, यहाँ पे आप देख सकते हो एक बहुत ही मज़ेदार चीज़ भी है कि जनरल उस समय जो बेसिकली थे जनरल याह्या खान, ठीक है, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति उस समय के थे, उन्होंने ऐसा कहा जाता है कि हज़ार रुपयों के लिए मानेकशॉ जी का जो है, ठीक है, मोटरसाइकिल ले लिया था एंड उन्होंने वो पैसा कभी मानेकशॉ जी को दिया नहीं, ठीक है। तो after the Indian victory 1971, ठीक है, तो मानेकशॉ जी कहते हैं Yahya never paid me rupees thousand for my motor bike but now he has paid with half of his country. तो आधा देश जो है उनको गंवाना पड़ा कहीं ना कहीं उस मोटरसाइकिल के हिसाब चुकता कराते कराते, ठीक है। तो नेक्स्ट uh, जो इंपॉर्टेंट आपको जाना चाहिए that is lieutenant general Jacob First Raphael Jacob या फिर jfr jacob, ठीक है। ये बाद में गोवा के गवर्नर भी रह चुके हैं, बट उस समय में वो मेजर जनरल के पद में थे। Major general Jacob served as the chief of staff of Indian Army's Eastern Command, ठीक है, ईस्टर्न कमांड जो था, ठीक है, 1971 वार में, तो ये उस समय के चीफ थे। एंड एक बहुत ही बड़ा रोल इनका था कि they became the war of movement plan को जो फॉर्म किया गया था, ठीक है, ये इन्हीं के नेतृत्व में कहीं ना कहीं करा गया था, ठीक है। तो नाइनटीन सिक्सटीन दिसंबर में 1971 में Jacob was sent to get a surrender from the Pakistani army commander lieutenant general A K Niazi. तो ये जो 16 दिसंबर का दिन है कहीं ना कहीं इस वजह से विजय दिवस मनाई जाती है, बिकॉज इसी दिन में पाकिस्तान आर्मी सरेंडर करती है, बांग्लादेश एक नया देश में गठन होता है और भारतीय आर्मी इस जी, इस, इस जीत को जश्न में मनाता है, राइट। आ, अगर कुछ और मतलब वेरी करिज्मेटिक लीडर्स के बारे में बात किया जाए तो मेजर जनरल यान कार्दाजो, ठीक है, इनका जो एक्ट ऑफ वैलर था, मतलब सही में रोंगटे खड़ा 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 कर देती है अभी भी, ठीक है। He cut his own leg with khukri, ठीक है, after he accidentally stepped on a landmine. मतलब एक लैंडमाइन में जब उनका पैर पड़ गया था तो कहीं ना कहीं अपने आप को बचाओ या अपने पैर को बचाओ, और उन्होंने अपने ही पैर को, कभी कोशिश करना, ठीक है, थोड़ा सा चाकू लग जाए तब भी हम लोग ऐसा ऐसा करते हैं, ये अपने पूरे पैर को काट के निकल गए थे, ठीक है। और दूसरा जो फ्लाइंग ऑफिसर निर्मलजीत सिंह सेखोन, जिनको param bir chakra के साथ के साथ सम्मानित भी किया गया, इनके बारे में तो मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ, ठीक है। डिफेंडेड श्रीनगर एयरबेस अगेंस्ट, ठीक है, पीएएफ मतलब पाकिस्तानी एयरफोर्स रेड, ठीक है। छह एयरक्राफ्ट्स का, पाकिस्तानी एयरक्राफ्ट, छह एयरक्राफ्ट आके पूरे एयरबेस को, श्रीनगर एयरबेस को घेर लेते थे एंड एक लैंडमाइन, एक एक बम भी फेंक देते थे, जिसके कारणवश जो टेक ऑफ फील्ड था वो भी खराब हो गया था। बट कहीं ना कहीं निर्मलजीत सिंह का एक बहुत ही अच्छा रोल था, मैं बताने जा रहा हूँ इन द नेक्स्ट स्लाइड्स, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्लाइंग ऑफिसर, ये 1943 में बॉन्ड है, कमीशन हुए थे 1967 में, ठीक है। एंड ये जो है, ठीक है, ये और अपने एक को पायलट के साथ, ठीक है, ये बेसिकली एक आ, मतलब फ्लाइंग स्क्वाड बना के मतलब उड़ान भरने वाले थे एंड श्रीनगर एयरबेस को बचाने वाले थे। बट बाद में ऐसा देखा गया कि छह पाकिस्तानी फाइटर जेट्स, ठीक है, छह पाकिस्तानी फाइटर जेट्स आके श्रीनगर एयरबेस को घेर लेते हैं और उसमें जो टेक ऑफ का जो प्लेटफॉर्म था वो भी मतलब एक तरीके से खराब कर देती है। इनकी टेक ऑफ डिले हो गई थी, ठीक है, इनकी टेक ऑफ डिले हो गई थी एंड कहीं ना कहीं बेसिकली एक बहुत ही प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हो जाता है, बिकॉज टेक ऑफ के दौरान अगर आपके आज अर्ध गिर्द में आजू बाजू में छः छः एयरक्राफ्ट आपको टेक ऑफ करने में रोक रहती है तो बहुत ही दिक्कत होती है। बट उस समय में भी, ठीक है, उस समय में भी ये निर्मलजीत सेखोन जी जो है, ठीक है, पीछे नहीं हटते हैं। ये उस समय में भी एक बहुत ही करेजियस टेक ऑफ करते हैं एंड नॉट ओनली दैट, वो दो पाकिस्तानी एयरक्राफ्ट्स को टेक डाउन भी करते हैं और उन दोनों को टेक ऑफ करने के बाद बाकी चार जो है वो ऑटोमेटिकली भाग भी चली जाती है। आपको पता ही है कितना डरपोक है, ठीक है, पाकिस्तानी आर्मी जो है, तो चार ऑटोमेटिकली भाग जाते हैं दो को गिरते हुए देखने के बाद, ठीक है। और ये जो मतलब एक एरियल सुपीरियरिटी था 1971 में, बहुत ही एक इंस्ट्रूमेंटल रोल निभाई थी। इसके बाद सेकेंड लेफ्टिनेंट अरुण खेतरपाल के बारे में आपने तो सुना ही होगा, वेरी वेरी करेजियस मतलब officer at that point of time. इनका उम्र उस समय महज 20 या 21 साल का रहेगा, ठीक है। ये अकेला घुस गए थे, ठीक है, टैंकर में जाके ये अकेला घुस गए थे, एनिमीज को मारते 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 खुद शहीद हो गए, बट पीछे नहीं हटे, ठीक है, ये पीछे नहीं हटे। ये इन्होंने जो मतलब अपनी वीरता का प्रकट किया है, इसको सम्मानित करने के लिए param bir chakra के साथ इनको बाद में सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो इनका मुख्य लक्ष्य था to establish a bridge ahead across a river in 1971 war and he attacked the enemy uh, points, captured soldiers and destroyed tankers, ठीक है। uh, उसके बाद लेंस नायक अल्बर्ट इका, ठीक है, ये बहुत ही करेजियस लीडर थे। कभी आपने मूवीज में देखा होगा, बॉलीवुड की मूवीज में अगर आपने देखा होगा कि uh, जब क्लोज कॉम्बैट वॉरफेयर हो जाता है, ठीक है, बंक एनिमी बंकर्स में घुस के चाकू लेके जो मारने वाला प्रक्रिया था, ये एक्चुअल में लांस नायक एल्बर्ट इक्का ने किया था 1971 वॉर में, ठीक है। इन्होंने जो है अपनी कंपनी की बहुत सारी लॉसेज हो गई थी, 14 गार्ड्स के साथ थे ये, ठीक है। और जब पाकिस्तानी बंकर्स के थ्रू बहुत ज़्यादा हैवी मशीन गन फायरिंग हो रहा था, तो इंडियन साइड थोड़ी सी कंपनी में बहुत सारी लॉसेज ऑफ लाइफ हो गई थी। इन्होंने उस चीज़ को बर्दाश्त नहीं किया, ये खुद अकेला आगे बढ़ गए एंड एनिमी बंकर्स में घुस के इन्होंने चाकू के साथ वार करके करके, ठीक है, यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है, बेयोनेटेड, ठीक है, ही bayoneted enemy soldiers, silence the LMG, ठीक है, hurled a grenade into the enemy bunker and बाद में बंकर्स को खराब कर देते हैं और ये जाके एक तरीके से एक ये बीच में हर्ट भी हुए थे, इनको गोली भी लगी थी, फिर भी ये नहीं रुके। फिर नॉर्थ में एक और बिल्डिंग भी था, उस बिल्डिंग के सेकंड फ्लोर में बहुत सारे एनिमीज थे, वहां पे भी उन्होंने जाके फिर से, मतलब एक जो है करेज दिखाना होता है और दूसरी होती है करेज को बार बार दिखाना। उन्होंने, ठीक है, लैंस नायक अल्बर्ट इक्का ने इस वार में बार बार अपनी करेज को दिखा के प्रदर्शन करके भारत को जीत हासिल कराई है, ठीक है। उसके बाद मेजर होशियार सिंह, अनादर param bir chakra अवार्डी, ठीक है, ये ग्रेनेडियर्स रेजिमेंट के थे, ठीक है, उस समय मेजर के रैंक में थे एंड इनको भी मतलब इन्होंने एक machine gun hit rendered inoperative में बहुत ज़्यादा एनिमी शेलिंग हो रही थी एंड उसमें बहुत ज़्यादा मतलब एक करेजियस प्रदर्शन किया था अपने क्षमताओं का, अपने स्किल्स का। गाइज ऐसे ही चीज़ों को, ठीक है, अगर आपको भी हासिल करनी है, if you want to serve the country in these lines, you have to crack this exam called AFCAT. And इसमें 200 प्लस कैसे लाया जा सकता है, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ अपनी मेगा वर्कशॉप में। लिंक डिस्क्रिप्शन पे होगा, ज्वाइन करिएगा 9 PM को लाइव आज, ठीक है। This is something very important. And इसी के साथ लास्ट बट not least मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक और ऐसे सोल्जर के बारे में, एक और ऐसे ऑफिसर के बारे में जिसके बिना, जिनके बिना शायद 1971 war successful नहीं होती या विजय दिवस विजय दिवस नहीं होता। लेफ्टिनेंट जनरल अरोरा, ठीक है, he graduated from Indian Military Academy, ठीक है, 1939 में ही, and commissioned in the first battalion second Punjab regiment. He straight away saw action, ठीक है, जस्ट दो तीन साल सर्विस के कमीशनिंग के बाद ही इन्होंने, ठीक है, Burma Japanese campaign world war two में पार्टिसिपेट किया था। उस समय भारत आज़ाद भी नहीं हुई थी। 1939 में आपको पता होगा वर्ल्ड वार टू का घोषणा हो गया था 45 तक, राइट। एंड इन्हीं के द्वारा बेसिकली आपको जो पता होता है 1971 वार में, ठीक है, 93,000 पाकिस्तानी सोल्जर्स ने सरेंडर कर दिया था गाइस, भारत के सामने सरेंडर कर दिया था, और इन्हीं के द्वारा वो सिग्नेटरी, वो साइनिंग हुआ था। आपको हमेशा याद रखना है, लेफ्टिनेंट जनरल जे एस अरोरा यानी कि Jagjit Singh Arora was the man of the moment when Pakistani Lieutenant General Amir Abdullah Khan Niazi signed a historic accord, unconditional surrender of 93,000 plus Pakistani army and Bangladesh capital Dhaka में ये साइनिंग हुई थी। एंड फाइनली बांग्लादेश एक नया देश होके उभर के आता है हम सभी के सामने, एंड आज एक बहुत ही अच्छा एंड प्रॉस्परस देश भी माना जाता है पाकिस्तान की तुलना में। गाइज आशा करता हूँ आपको कुछ सीखने को मिला इस वीडियो के द्वारा। ऐसे ही चीज़ों को अगर आप और भी कुछ स्टोरीज जानते हो, ठीक है, बहुत सारे और स्टोरीज भी है, मैंने तो सबसे इंपॉर्टेंट वाले बताए हैं। अगर आपको भी किसी ऑफिसर के बारे में 1971 में पार्टिसिपेट किए हुए ऑफिसर के बारे में पता है, कमेंट सेक्शन में उनकी स्टोरी ज़रूर स्प्रेड करिएगा, ताकि हम सभी भारतीयों को मालूम पड़े कि हमारे इस देश के लिए या पाकिस्तानी किसी फॉरेन देश के लिए भी भारत के जो सेना होती है कभी पीछे नहीं हटती है, हमेशा ह्यूमैनिटी को प्रोपोगेट करती है। Guys, a very happy Vijay Diwas to all of you. जय हिंद, जय भारत।